करम लोगों ने ऑपरेटिंग किया था और ऑपरेटिंग एक्टिविटी की हमने सारी एंट्रीज देखी थी कहां पर क्या होगा क्या उसके कंडिशन्स होगी कहां कौन सी अडिश्मेंट हो सकती है वो सारी हमने कल देखने हैं आज हम देखते हैं investing activity and financing activity और यह दोने activity बहुत simple है अक्सर बच्चे गलतियां करते हैं operating में investing और financing में गलती के chances बहुत कम होते हैं तो चलिए हम देखते हैं investing activity में क्या हो सकता है कौन-कौन सी entries होती है format तो आपका same रहेगा ठीक है details and total ठीक है particular तो चलिए ही शुरू करते हैं हम लोग investing activity investing activity में सबसे पहली चीज़ क्या होगी देखें investing activity जो है आप सभी को पता है कि यह activity totally non-current assets से related है किस से related है non-current assets से related है मींज यहाँ पर कोई भी entry जो record होने वाली है वो सब non-current assets से related है यहाँ पर non-operating income से related है दो ही चीज़े है ध्यामखनान non-current assets and non-operating income यह दो चीज़ें से related ही entry investing activity में record होगी इन activities से related अगर कोई cash in और out हो रहा है तो वही यहाँ पर record होगा आगी बस होने किस से related non-current assets and non-operating income तो चलिए देखे सबसे पहली चीज़ है plus sale of tangible assets अगर किसी भी हम tangible assets को sale करते है जैसे land है, building है, plant है, machinery है, furniture है इसको हम sale करोगा आप किसी भी assets को sale करोगा तो यह बताओ आपके पास पैसा आएगा या जाएगा आएगा यह हम sale करेंगे और cash पे sale करेंगे, तो हमाँ पास payment आएगा पैसा आएगा, तो cash क्या हो रहा, in हो रहा तो वो क्या हो रहा यहाँ पे, add होगा आगई बस सब्सक्राइब, clear और क्या हम sale करते हैं, जैसे sale of intangible assets याद करिए, मैंने आपको starting में ही बताया था अगर किसी intangible assets की value decrease हो रही है, क्या हो रही है decrease, और adjustment में लिख दे कि वो decrease क्या है sale, तो फिर वो operating में नहीं जाएगा, कहां जाएगा investing activity में, ऐसा generally कम देखने को मिलता है questions में ठीक है, अच्छा किसी भी assets को sale हम कब consider कर लेते है tangible assets को जब उसकी value previous year से current year में उसकी value decrease हो रही है, it means कि उस assets को क्या किया गया है, sale किया गया है, clear है आपे भई आपके पास पहले 20 लाख रुपे की machinery थी, आज आपके पास 15 लाख रुपे की machine बची है इसका मतलब आपे 5 लाख रुपे का क्या किया है सेल किया है, समझ गए की नहीं आपे को doubt है, चलिए तेरा का plus sale of non-current investment अगर खुल non-current investment है ठीक है, investment होता है हमारे पास तो investment अगर हम sale करेंगे तो investment sale करेंगे तो भी क्या होगा आपके पास, cash आएगा पैसे आएगे आपके पास और अगर पैसा आ रहा है आपके पास तो क्या है, cash का inflow हो रहा है तो inflow हो रहा है, तो क्या होगा add तो यहाँ पर यह concept बहुत सीधा सीधा है पैसा आ रहा है तो add, पैसा जा रहा है तो minus, बहुत ज़्यादा कोई भी tension लेने की ज़रूरत है ही ले, पैसा आएगा तो add जाएगा तो minus clear है आपे फिर क्या आता है plus dividend received यह dividend received आपका कैसी income है non operating income, कल हमने पढ़ा था याद करिए हमने कल इसको पढ़ा था operating activity में non cash है, non operating activity में हम इसको क्या कर रहे थे, minus कर रहे थे हम कल minus और यहीं यहाँ पे क्या हो रहा है, add हो रहा है so on में आ रहा है, यानि अगर question के adjustment में आपको dividend received दिया है इसका मतलब वो दो ज़जह record होगा ही होगा पहला कहा record होगा, non operating activity में और दूसरा यहाँ पे investing activity में, is that clear? किसी कोई problem है? चलिए, फिर क्या है? plus interest on investment अगर investment हमने किसी कहीं भी कोई investment कर रखा है, किसी दूसरी company का share खरीदा हुआ है, उस पे हमें interest मिल रहा है, क्या मिल रहा है? किसी दूसरी company का हमने venture खरीदा जाए, कहीं investment किया है, उस पे हमें interest मिल रहा है, तो वो भी तो हमारी income है, तो कैसी income है? non operating income, तो non operating income याद करिए हमने non operating activity में क्या किया था? माइनस किया था और यहाँ पे क्या हो रहा है? add हो रहा है सहुन जा रहा है? भई, income है क्या है? rental income हमने अपने business की कोई property है या हमारी कोई vacant land है या हमारा कोई building का room है जो खाली है, हमने को किसी और को rent पे दे दिया तो हम अपनी property को rent पे दे रहे है तो उससे हमें rent मिल रहा है क्यों कैसी हो? rental income तो ये income भी क्या कहलाती है आपके? cash का inflow हो रहा है सीज़ी दी बाते हैं या पर चलिए फिर आते है minus purchase of tangible assets अगर हम कोई tangible assets purchase करें, यानि plant है, building है, machinery है, furniture है कोई भी assets अगर हम purchase करते हैं, तो assets क्या हमारा यहांस है? minus होगा भी आप assets purchase कर रहे हैं, तो उसके लिए आप क्या कर रहे है, payment कर रहे हैं, भी फ्री में तो खरीद रहे है अगर हम credit पर purchase कर रहे हैं, तो entry नहीं आईगी यहांपे लेकिन कुछ नहीं लिखा है, इसका मतलब हम cash पर ही purchase कर रहे है भी आपके पास balance इंगम कैसे identify करें कि यह purchase हो रहा है, अगर आपकी assets की value, previous year से current year में increase हो रही है, क्या हो रही है? increase, बढ़ रही है, बढ़ रही है, इसका मतलब क्या है? कि आपने assets खरीदा है, तभी तो assets बढ़ा, और खरीदा है तो पैसे दिये होंगे, पैसे खर्च किये, तो पैसे जब आपके पास से गया है, तो cash का क्या हुआ? outflow, और outflow होगा तो क्या होगा? minus, कोन में आया? यहां तब कोई doubt है? फिर आता है minus, purchase of intangible assets, ठीक है? तो intangible assets को भी हम क्या करते है? minus करते है, क्या करते है? माइनस करते है क्योंकि भाई goodwill है patent है copyright है हम patent भी purchase करते है हम copyright purchase करते है कि दूसरी company का तो हम purchase कर रहे अगर उसकी value बढ़ रही है इसका मतलम क्या कर रहे है purchase इधार नखी गा goodwill, patent, copyright कोई भी intangible assets है जिसकी value previous year से current year में increase हो रही है it means वो क्या हो रहा है purchase हो रहा है और purchase कर रहा है इसका मतलम पेमेंट कर रहा है तो payment कर रहे हैं तो cash का क्या होगा outflow होगा और cash का outflow होगा तो क्या होगा minus बुले कोई दिकर आगे बढ़ते है minus purchase of non current investment non current investment को भी हम क्या करते है purchase भाई अगर investment की value previous year से current year में increase हुई है increase हुई है इसका मतलब क्या होगा आपने purchase किया अब purchase हुआ है तो क्या होगा minus होगा तो पर्चेस करने के लिए आपको पैसे देने पड़े होगे आपको पास है cash गया है it means यह क्या होगा minus होगा यहां तक clear किसी को doubt है आगे बढ़ते हैं अब जब आप इसे पूरा calculate करेंगे तो आपका result क्या आएगा cash flow या फिर used in investing activity अध्यानक यह अगर आपका result positive आता है कैसा positive तो आपके लिखेंगे flow ठीक है और अगर आपका result negative है इसका मतलब क्या होगा used है क्या है used है आगे यह बास होगे clear तो यह आपका आगे हमने इसको नाम दे दिया B क्या नाम दिया B और यह जो result आएगा इसको हम total के column में transfer कर देंगे को doubt है आप है कोई problem तो हमारा investing activity complete हो गया अब आपके हम लोग financing activity पे किस पे आते है financing activity पे अब जरह ध्यान दीजेगा अच्छा जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यह तीन यहां पर जैसे इन्वेस्टी में लिख है नहीं यह dividend received interest on investment rental income अगर यह किसी हम लोग banking company का cash flow बना रहे होते तो क्या वो यहां आता तब वो कहां आता हमारा operating activity में अगर हम किसी भी financial business या banking business का cash flow बना रहे होते सब यह investing activity का part नहीं होता तब यह किसका part होता केबल और केबल operating activity का part होता आगी बहुत सब्सक्राइब यहां पर चलिए financing activity में सबसे पहली चीज आपको basic बताता हूं जैसे कि मैंने आपको investing में basic क्या बताया कि क्यों दो ही चीज से related entry आएंगे एक तो non current assets और दूसरा आपका non operating income इसी तरह से यहां पर जब हम आपके financing activity में तो यहां पर भी क्यों दो ही चीजे आती हैं पहला है आपका owners fund और दूसरा है आपका non current liability आभी बसेंग है clear और तीसरा आता है non operating expense क्या आता है non operating expense कुछ पार्ट है आपका current liability का बट वो limited पार्ट है क्या है केवल और केवल short term borrowing current liability का एक ही subhead है जो यहां पर consider होता है वो कौन सा short term borrowing और कुछ नहीं आता current liability का बाकी सब कहां का आता है owners fund का non current liability का और non operating expense आभी बसेंग है यही तीम चीजों से related entries यहां पर आएंगी और अगर दिख रहा है कि आपको cash inflow हो रहा है तो add अगर आपको लग रहा है कि cash outflow हो रहा है तो क्या होगा minus तो आप देखेंगे समझेंगे हम लोग किस activity में cash in होता है किस में cash out होता है आधी बसे कई बार question board exam में ऐसा भी पुछ लिया जाता है कि cash deposited into bank cash deposited into bank it is a cash inflow और आउटफलो क्या है जान्मी अगर अगरवांच अगरवांच आउट लोग भाई यह विए विए तुम्हारा केश उठा के तुम अपने bank में जमा करें पैसा कहीं गया क्या है जैए तुम्हारे जें में है तुम्हारे account में पैसा है तो तुम्हारी पास ना तो नो फ्लो है यहां पर ना inflow हुआ ना नहीं को डाउट है तो इस तरह के भी क्रेशन पुट अप हो जाते हैं तो फिलाल हम लोग फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब हुआ है अगर हम क्या करेंगे जिर्फ इक्टी खे सेटो ँके और हम्य को बढ़ते हैं यह जो उनन्हां इतुबर बना क्यों हम ज़र share issue करते है तो पैसा आता है न क्या होता है, cash का inflow होता है, तो कैसे पता चल रहा है share issue हो रहा है, अगर equity share की value previous year से current year में increase हो रही है, क्या हो रही है, increase हो तो यहां पर जितने भी चाहे वह श्यर हो चाहे डिवेंचर हो चाहे बॉर्ण हो चाहे बॉट गेज हो यानि ओनर्स वंड हो या आपका नॉन करेंट लाइबिल्टी हो अगर उसकी वैल्यू प्रीवियस येर से करेंट येर में इंक्रीज हो रही है इतना को याद रहेगा मैंने पहले कहा था बैलंससीट को अब ध्यान से देख लिए तो इकूटी शेयर आपका के हो रहा है ईसउ का वह रहाएं जब आपका शेयर की वैल्यू क्या होती है इंक्रीज क्या होती है इंक्रीज स्थियोर प्ल Μ рук म्मने प्रिशम == यह भी क्या होगा, जब preference year की value क्या हो रही है, increase हो रही है, यानि previous year से current year में उसकी value increase हो रही है, इसका मतलब cash का क्या हो रहा है, inflow हो रहा है, यहाँ तक को doubt है, अब ज़रा ध्वान दीजेगा, fair gap plus issue of dementia, diventure, diventure, ठीक है, तो यह भी क्या हो रहा है, increase हो रहा है, तभी तो इसका मतलब issue हो रहा है, और add होगा, इसी तरह से आपका क्या होगा, increase in bond, mortgage, public deposit, आगे लिख लिजी आप लो, public deposit, bank loan, अगर bank loan है, या public deposit है, ठीक है, यह सब अगर आपका increase हो रहा है, क्या हो रहा है, increase हो रहा है, it means कि आपकी value क्या हो रही है, increase हो रही है, आगे बहुत है, increase हो रहा है, इसका मतलब cash का क्या हो रहा है, inflow हो रहा है, और inflow हो रहा है, तो क्या होगा, add होगा, सहन जाए या तक कोई डाउट है चलिए आगे बढ़ते है इसमें और क्या आता है मैंने कहा था अब यहाँ पर आपको लगबग सब कुछ मिल गया होगा आपको अब एक लाइबिल्टी कौन सी करेंट लाइबिल्टी करेंट लाइबिल्टी कौन सी यहाँ पर आती है only short term borrowing क्या आता है only short term borrowing तो short term borrowing क्या हो रहा है जैसे increase increase in short term borrowing अगर increase हो रहा है तो क्या होगा यह भी add होगा clear है यहाँ पर आपको क्या क्या आता है दो ही चीज़ आती है bank overdraft and cash credit क्यों दो चीज़ आती बैंक overdraft and cash credit अगर इनकी value increase हो रही तो यहाँ पर add होगा इसका वाज़ा आपका क्या है cash inflow हो रहा है अब क्या होता है plus security premium reserve क्या है increase in security premium reserve अगर security premium reserve हो रहा है तो वो भी क्या होगा add होगा भाई अगर आप share को security premium पे issue करोगे तो premium नहीं आएगा आपका पैसा premium तो कभी भी share में add होता नहीं है यह तो हमने last chapter में पढ़ाई है issue of share में कि premium is never be a part of share capital it is separately shown on under the head reserve and surplus तो reserve and surplus में आपका security premium तो वो भी increase हो रहा है तो क्या होगा add होगा को doubt है तो यह होगे आपका तो यह होगे आपके add की condition कहां कहां cash inflow हो रहा है आगी वसल में यह हमने starting में भी लिखा था कब-कब cash inflow होता आपका financing में आपको याद होगा अगर उसको देख लीजेगा सिर क्या minus कि redemption of कि preference share preference share का क्या होता है redemption होता है कि नगी नहीं हम preferences redeem कर रहें इसका मतलम पैमेंट कर रहें भाइए प्रिफेंट शेयर की वैलीउ अगर previous burst Champion हो रही है इसका मतलम हमने क्या किया preference share holder को payment कियां तो cash का क्या हो रहा है और आउटs फिर क्याespère रिडेम्शन आफ डिवेंचर, बांड, एटसेक्टर जो भी है आपके ठीड़ेर, तो ये रिडीम होंगे तो ये भी क्या होगा माइनस, क्योंकि आप इन्हें रिडीम करोगे तो पेमेंट करोगे की नहीं, बाई जिसभी डिवेंचर होगे डिवेंचर आप वापिस लोगे तो उसको payment करके ही तो वापिस लोग है, तो क्या हो रहा है आप है, cash का outflow हो रहा है, आगरी बसल है, फेरा minus, decrease in, value of, bank loan, public deposit, हाना, और भी जो आपके long term borrowing है, जैसे mortgage, bond, अगर इनकी value क्या हो रही है, decrease हो रही है, decrease, तो decrease हो रही है, तो ये भी क्या होगा, minus, क्योंकि आप इसकी value, अगर decrease कर रहा है, it means कि पैसे का क्या हो रहा है, आउट फ्लो हो रहा है, cash का क्या हो रहा है, आउट फ्लो, और अगर cash का आउट फ्लो होगा, तो क्या होगा, minus, clear है आप है, फिर क्या आपका minus decrease in decrease in short term short term borrowing short term borrowing को अगर decrease कर रहे हैं यानि bank over draft and cash credit यही दो तो होते हैं अगर bank over draft और cash credit दोनों की value क्या हो रही है डिक्रीज हो रही है अगर डिक्रीज हो रही है इसका मतलब क्या हो रहा cash का outflow भाई आपने bank से पैसे लिए तो over draft किया तो उसे वापिस तो करोगे bank को तो जब आप वापिस करेंगे तो cash का outflow नहीं हो रहा clear है आप है code out फिर आता है minus interest on deventure bond mortgage ठीक है and public deposit, bank loan है ना जितने भी आपके debt है चाहे वो deventure हो, bond हो, mortgage हो या public deposit हो यह जितने भी आपके long term debt है इन पे जो हम interest पे कर रहे हैं वो interest क्या होगा? minus होगा अब ध्यान दिए यह आपका non operating expense है और यही non operating expense आपने add किया था कहाँ पे? operating activity में non operating activity में क्या किया था आपने? add किया था और यह यहाँ पे क्या होगा? minus just reverse effect है की नहीं? clear है यहाँ पे? code out? चलिए फिर है minus minus dividend हाँ क्या problem है? minus dividend paid अगर dividend paid है तो आप उसे क्या करेंगे? minus करेंगे clear? तो dividend paid हम कर रहे हैं भाई dividend हम किसको पे करते हैं? shareholders को ठीक है? तो shareholder को जो हम dividend pay कर रहे हैं वो क्या होगा यहाप है? minus यह आपको non operating activity है? यहाद करी हमने net profit before find out करने से पहले dividend paid एड़ किया था? वहाँ एड़ किया था? यहाँ क्या कर रहे है? minus सौन में आ रहा है कि नहीं? फिर के आपको minus proposed dividend कौन से year का? previous year का कौन से year का? previous year का यह मैंने आपको पहले ही बता रहा था, चाहे वो dividend हो, चाहे वो interest on debenture हो, या interest on investment हो, यह जब भी calculate होगा, अगर आपको कोई date specify नहीं किए, इनकी issue की redemption की, तो आप हमेशा कब calculate करेंगे? previous year के amount पे, लेकिन अगर date specify है, तो क्या करेंगे? यह ध्यान रखना, अगर आपको question में कह दे, कि इसको हमने issue या redeem, एक अप्रेल 2021 को किया, मान लीजिए आपको जैसे 2021-2022 दो year है, अब कह रहा है कि आपका जो है, एक अप्रेल 2021 को इन्हों ने क्या किया है, issue किया, यानि beginning में ही तो issue कर दिया है, तो जब आपको beginning की date दे दे, तो आप क्या करेंगे? current year के amount पे, date तो लगए ही previous की, लेकिन amount किस पे निकलेगा interest? current year पे, आगई गास है, लेकिन अगर आपको year की end date दे दे, यानि 71 मार्ग 2022 दे दे, तो आप किस पे निकालेंगे? previous year के amount पे निकालेंगे, यह ध्यान रचेगा, और जब कोई date नहीं दिये, तो आप हमेशे किस प year पे निकलेगा, और previous year, next year की date है, यानि current year की date दे, end की date दे, year end की, यानि 31 मार्ग दे रखा, 2022, तो year के end date भी है, अगर आपको closing date दी है, तो आप किस पे निकालेंगे? previous year पे, किस पे निकालेंगे? previous, तो यह दो चीज़े clear रहेंगी, beginning की date दी है, तो current year पे, closing की date दी है, तो previous year पे, क्या calculate करना है, चाहिए वो interest हो, चाहिए dividend हो, कुछ भी हो, आगी बास साल में, clear है, कई बार आपको year के mid की date दे देता है, किस की? mid की, जैसे 1 जुलाई दे दे, 1 दिसंबर दे दे, 1 अक्टूबर दे दे, तब आप क्या करेंगे? मान लिए, आपको दे दिया 1 जुला पे, तो आगे के 9 महीने का, जो आगे के मन्त है, उनका interest current year पे निकलेगा, और पीछे के जो मन्त है, उनका previous year पे निकलेगा, समझ में आ रहा है कि नी? मेरी बात नहीं clear हुई होगी है, चलिए, मैं फिर से बताता हूँ, यहाँ पे क्या कह रहा है कि आपने 1 जुलाई को मान होगा, वो previous year, sorry, current year के amount पे calculate होगा, किस amount पे? यानि current year का amount माली यह एक लाख है, तो एक लाख into 10 upon 100 into 9 upon 12, समय आ रहा है कि नी? लेकिन अब जो बचे तीन महीने, वो किसमे निकलेगा? previous year पे, तीन महीने का amount interest किसमे निकलेगा? previous year पे, अब आगी बात समय, clear है आपे, तो अग बढ़ते हैं, अच्छा इसमें एक आता माइनस, interim dividend, अगर interim dividend है तो वो भी क्या होगा? माइनस होगा, आगी बात समय, अब आपका जो result आएगा, वो क्या आएगा? cash flow या cash used in financing activity, क्या आएगा? cash flow are used in financing activity, जो भी amount आएगा, इस amount को आप, अगर plus में आता है, तो कोई बात नहीं, minus में आता है, तो उसे bracket में रखना है, minus में आएगा, तो used word को आप use करेंगे, और अगर plus में आता है, तो आप कहली कहेंगे? flow, और जो भी result आएगा, उसे total के column में हम transfer कर देंगे, यहाँ तक clear होगे? हाँ, कौन से? mid year वाला, देख लो, अगर तुमसे कहेंगे, मान लो, कि आपका जो debenture है, वो issue हो रहा है, एक अगस्त को, कभ issue हो रहा है, एक अगस्त को, तो यानि आपके पास debenture का previous year का amount भी given है, और current year का भी amount given है, मान लिजे, previous year का amount given है, एक लाख, और current year का given है, दो लाख, ठीक है, अगरी बसे ले, अब यह बताओ, एक अगस्त के बाद, 31 मार्ट तर कितने महीने होंगे, आठ महीने होंगे, तो आठ महीने का जो interest निकलेगा, वो इस amount पे निकलेगा, मान लिजे, 10% interest है, तो 10 upon 100 into 8 upon 12, समझ में आ रहा है कि ने, किसमे निकलेगा है, current year के amount पे, लेकिन अब जो पहले बच्चे यो चार महीने थे, यो पुराने चार महीने है, वो किसमे निकलेगा, previous year, यानि इसमे निकलेगा, एक लाग पे, अभी समझ में है, तो एक लाग पे जब तुम interest निकलेगा, तो क्या करोगे, एक लाग इन्टू 10 अपॉन 100 इन्टू 4 अपॉन 12, क्यों 4 मन्थ का interest निकलोगे, समझ में आगे यहाँ पे, कोई doubt है, कोई problem, तो यह जब mid में होगा, तो ऐसे interest calculate करना है, अक्सर आप interest calculate करने में गल्पी कर देते हैं, चीक है, और उसकी वेसे पुरान सा करब़ोपन, तो फ यह देखे हैं, मैंने जो आपको बताए बेटा है, यह maximum possibility है, इसको format को देखके घवराने की ज़रूत नहीं है, कि नहीं सर इतना वरा format कैसे होगा, क्या होगा, कुछ भी घवराना नहीं है, basic concept में बार-बार बता रहा हूँ कि एक ही चीज़ी आग रखनी है, items अगर आपने balance sheet पढ़ी, तो आपको पता होगी, क्या होगी, लेकिन अब शुरू से ही नहीं पढ़ा, तो सुरस में कुछ नहीं कर सकते हैं, उसके लिए तो फिर format देखके, आपको सामने question practice करना होगा, कमसकम अगर 20 question practice कर लोगे, तो आपको याद भी हो जाएगा, कहां कौन सी entry जाने व net cash flow, क्या चाहिए, net cash flow, तो देखे, net cash flow हम निकालते हैं, net cash flow आता कैसे, A plus B plus C, A क्या था हमारा operating activity था, ठीक है, B क्या था हमारा, investing activity था, और C क्या हमारा था, financing activity, था की नहीं, बोलो भई, हमने इसको financing को क्या दिया, C नाम दिया, और यही हमने outer column में लिखा, यानि अब A, B, C, यानि operating activity का जो result आया, investing activity का जो result आया, और financing activity का जो result आया था, इन तीनो result का जब आप sum करोगे, तो वो क्या आएगा, आपका net cash flow आएगा, क्या आएगा, net cash flow आएगा, अब आपको net cash flow मिल गए, अब हमें चेक करना है, कि यह net cash flow जो आया, यह सही है या गलत है, क्या identify करना है, चेक करना है, answer तो आपका यही है, जो हमें निकालना है net cash flow, हमें answer तो इतना ही निकालना है, बढ़ हम इसको check भी कर सकते हैं, यह answer सही है या गलत है, तब इसको check कैसे करेंगे, how to check, answer is correct or wrong, तो देखर इसको check करने के लिए हम क्या करेंगे, चेक करने के लिए हम करते हैं, plus opening cash and cash equivalent, आगी बास अगले, तो opening cash and cash equivalent को add करेंगे, और क्या plus करेंगे, plus opening current investment, क्या add करेंगे, opening current investment, यानि cash and cash equivalent और opening current investment, दोनों का opening balance हम क्या करेंगे, इसमें, add कर देंगे, जब इन दोनों का balance हम इसमें add कर देंगे, तो अब जो result आमा चाहिए, यह जो result आएगा, यह equals to होगा, क्या होगा, equals to, किसके equal होगा, it is equals to closing cash and cash equivalent plus closing current investment, यानि अगर आप closing cash and cash equivalent और closing current investment को, current investment को हम marketable securities के नाम से भी जानते हैं, किस नाम से जानते हैं, marketable securities के नाम से, ठीक है, तो इन दोनों का जो closing balance add हो, वो इन तीनों के सम के equal आना चाहिए, क्या आना चाहिए, अगर equal आ रहा है, it means your answer is correct, उसमें कोई question नहीं होगा पर, सौन जा गए यापर, तो यह हमारा क्या हो गया, cash flow, clear है यापर, देखे हमने cash flow की maximum possibilities को discuss किया है, maximum possibility, मतलब क्या maximum transaction हो सकती है, आधी वासल, clear है यहापर, अब ज़रा मैं एक shortcut में आपको मैं बता देता हूँ, concept के वल, देखे हमने शुरू किया था कहां से, net profit after tax and dividend, जो की आपको reserve and surplus से मिल गया था, उसका आपने current year minus previous year किया, मैंने कहा था, उसके बाद आपको निकालना क्या opposite करना है, क्या करना है, back gear लगाना है, क्या करना है, back gear लगाके गाड़ी चलानी है, यानि हमको उल्टा चलना है, यानि जो हमारे पास income, non operating income थी, share, भई profit से ही तो हम shareholder को dividend देते हैं, profit से ही तो हम general reserve create करते हैं, तो जो चीज़े profit से निकाल के हमने बाहर की थी, उन्हें अब क्या करना है, add करना है, अगर आपका basic clear होगा ना, तो बहुत असान है करना, ठीके, आपका basic क्या है, आपको पता है कि general reserve कहां से निकाला जाता है, profit से, आपको पता है कि shareholder को dividend कहां से दिया जाता है, profit से दिया Profit में और आपको पतारी टेक्स कहां से दिया जाता है Profit से तो टेक्स वापिस और करना है यही तो करना है तो यह सारी चीज़ें हमने आपका रिजल्ट आ गया था Net Profit Before Tax and Dividend अच्छा यह आ जाने के बाद क्या हुए हमारा अब हमको लेना था कहां था हमें चाहिए ओपरेटिंग से cash का inflow और outflow तो यानि हमें ओपरेटिंग profit पे जाना है कहां जाना है तो ओपरेटिंग profit पे जाने के लिए हमें net profit में से वो चीज़े हटानी है जो हम इसमें use कर चुके थे जैसे non operating expense and non operating income यहां हम यहां कर रहे हैं और नॉपरेटिंग इंकम को माइनस कर रहे हैं उसका मतला माप मवापिस जा रहे रहे तो यार करें में लिखा तवहाँ पर नौनिक कर अपरीटिंग इनकम डूर्ण užग और नौं अपरेटिंग एक्सार्वन एड़ की तो एगस्सट व तोब्लस जिसे लिए्च एएट nerd udah हूँ सब्सक्राइब करेंगें तो व हम्हारा वापिस वापिस हमें मिल झाएगा आगी बाष ओन मे Betis उसमें क्या थह न सब्रस्टेंड का इन सब्सक्राइब डर्मिने नयाफ चीर्अ करेंड होना था यहीं deferred revenue expenditure का return off, यही तीन तो आते है, non cash activity में, उन्हें कैट ही आपने add कर गी, तो आपका अब result क्या आ गया, operating profit before working capital, changes आ गया, बहुत ध्यान से सुनते चलिए, concept के revise करा रहा हूँ आपको, focus करिए concept पे, भार बार कह रहा हूँ ध्यान से, तो यहाँ पे बहुत आपका रिज़र्ट आगया, operating profit before working capital, changes यह मिल गया आपको, अब हमें क्या चाहिए, कि before working capital changes कह रहा है, यानि वो activity अब लेनी है, जो working capital से रिएक्टर है, working capital का फॉर्मला आपने पढ़ा होगा, current assets minus, current liability, तो भई current assets और current liability का डिफरेंसी तो working capital होता है, तो उस current assets और current liability में जो changes आ रहे हैं, उन changes के वाज़े से कितना cash in हुआ है, कितना cash out हुआ है, तो ध्यान दीजेगा, profit operating profit before working capital changes से पहले, जो भी कुछ हुआ सब उल्टा हुआ, सब reverse gear में चला, अब गाड़ी को क्या करना है, ठीक है, अब पार्किंग वाला ठीक है भाई, तुम पार्किंग पही रहोगे क्या, अरे आगे बढ़ना है भाई, तो हम क्या करेंगे अब इसमें, forward gear लगाएंगे, यानि अब इसके बाद जो भी transaction करेंगे, वो सीधा सीधा देखेंगे, कैसे सीधा देखेंगे, अगर आपकी current liability increase होती है, तो भाई ये बता, पैसा आएगा न, cash क्या inflow होगा, भाई हमने कहीं से उधार लेंगे, तो cash आया न, तभी तो current liability बढ़ गई, आग भी बस तो, अगर हमने किसी current liability का payment कर दिया, तो current liability घट गई, घट गई तो मतलब पैसा गई है, तो minus होगा, इसी तरह से current assets के case में, अगर current assets बढ़ रहा है, तो क्या हो रहा है, cash का outflow हो रहा है, क्योंकि assets आप खरीद हो गए, तभी तो बढ़ेगा, आग भी बस हो गई, और current assets घट रहा है, तो इसका मिदध हमारे पास से पैसा जा रहा है, और पैसा जा रहा है, तो क्या होगा, minus, so on में आ रहा है, sorry, उल्टा मोल दिया, current assets आपका decrease हो रहा है, तो पैसा आएगा, क्योंकि आपने current assets को क्या की आए, sell out किया, क्या की है, sell out, तो इसमें मैंने आपको दो एकसे ने लिए जाते हैं और करेंट इंवेस्मेंट and cash and cash equivalent जिनका यूज साब अब इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आपने क्या करना था है नॉन करेंट एसेक्स एंड नॉन ऑपरेटिंग इनकम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में अफिर लास्ट बचा आपका इन्वेस्टिविटी जिसमें आपका ओनर्स पंड नॉन करेंट लाइविलिटी और नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस से रिलेटेड अगर कोई कैश इनफ्लो और आउट्फ्लो हो रहा है तो यहां पर रिकॉर्ड होगा फैनेंसिंग में इतनी ही तो सेवा है इतना ही घ्यान रखना है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए इतना ही